हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में एक बिल्कुल अमेजिंग न्यू धमाकेदार रेसिपी जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि जितना ये बनाने में आसान है उतना ही ज़्यादा मज़ा खाने में लगता है। तो बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे आप इस रेसिपी को अगर आपने इसे एक बार बनाया। तो चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने लेना है आलू। तो मैंने यहाँ पर तीन चार आलू लिया हुआ फ्रेंड्स, और अब आलूओं को मैं ना छील लेती हूँ। मैंने इसे बॉयल कर लिया है। आलू के छिलके हटा लेने के बाद में हमें लेना है बारीक वाला ग्रेटर, और इस तरह से बारीक ग्रेटर से हमें ग्रेट कर लेना है जिससे इसमें कोई भी लम्प्स नहीं रहे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ग्रेट कर लिया है सारे आलूओं को, और अब इसमें मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई कैप्सिकम दो टेबल स्पून, बारीक कटा टमाटर सीडलेस मैंने लिया है दो टेबल स्पून, साथ ही दो टेबल स्पून प्याज ली है मैंने, दो तीन हरे मिर्चें बारीक काट कर ले रही हूँ, बारीक कटा हुआ हरा धनिया मैंने इसमें डाला। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी ऑरिगेनो या मिक्स्ड हर्ब वगैरह भी आप डाल सकते हैं। साथ ही इसमें चिली फ्लेक्स डालिएगा, वन टीस्पून डाला मैंने। साथ ही मैं इसमें वन टीस्पून या टेस्ट के हिसाब से नमक डाल रही हूँ। हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करूँगी। तो मिर्चें आप टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, जैसा आप तीखा खाते हैं। नमक मिर्च प्लीज़ अपने टेस्ट के हिसाब से लेनी है आपको। अब यहाँ पे आलूओं को हाथों से अच्छे से मिला लेना है, जिससे आलू में ये जो चीज़ें हमने डाली हैं ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। कि देखिए कलरफुल सा आलू हमारा बेहतरीन मज़े के साथ में बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरह से मिला लेने के बाद में हमें क्या करना है, इसमें एक और चीज़ ऐड करनी है। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ कप लेना है friends mozzarella and cheddar cheese mix, और ये मैंने यहाँ पे डाल दिया और डालकर बहुत अच्छे से मिला दे रही हूँ, जिससे आलूओं में एक अच्छा फ्लेवर आ जाता है और टेस्टी से आलू बनते हैं। साइड पे कर लेते हैं इसे। और अब हमें एक स्लरी बनानी है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे one fourth cup refined flour लिया है और साथ ही मैं इसमें ले रही हूँ वन फोर्थ कप ही कॉर्नफ्लावर। इन दोनों ही चीज़ों को हमें पानी के साथ में मिक्स कर लेना है। तो आपने यहाँ पे लगभग एक कप पानी ऐड करना होगा, एक कप से थोड़ा कम भी लग सकता है। और अब यहाँ पे इसमें नमक डाल दीजिएगा, तकरीबन आधे छोटे चम्मच मैं नमक शामिल कर रही हूँ और आधे छोटे चम्मच से ही थोड़ा सा कम मैं मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। डालकर इन सारी चीज़ों को इकट्ठा मिलाकर मिक्स कर लूँगी, जिससे इसमें कोई भी लम्प्स नहीं रहे और बिना लम्प का बहुत अच्छा स्लरी बन जाता है, जो कि ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ा है। तो इस तरह से स्लरी बनाकर आपको साइड पे कर लेना है। अब आ जाते हैं, एक बड़ा बोल ले लेते हैं। मिक्सिंग बोल में हमें लेने हैं दो अंडे। तो यहाँ पे मैंने अंडों को क्रैक कर कर डायरेक्टली यहाँ पे डाल दिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप गर्म दूध, और अंडे और दूध के साथ ही इसमें हमें शक्कर डालनी है एक टीस्पून, साथ ही इसमें हमें डालना है एक टीस्पून नमक और इनको मिक्स कर लेना है। अच्छे से विस्कर से विस्क कर कर बीट कर लीजिएगा, जिससे बहुत अच्छा सा ये लिक्विड साथ रेडी हो जाए। तो यहाँ पे हमारा लिक्विड फॉर्म रेडी हो गया है दूध और अंडे का। तो इस पॉइंट पे हमें इसमें ऐड करना है एक कप फ्लावर। तो मैं यहाँ पे फिर से मैदा ले रही हूँ फ्रेंड्स, तो मैंने एक कप लिया हुआ है और एक कप जब फ्लावर लेंगे तो आधा कप आपको यहाँ पे कॉर्नफ्लावर लेना होगा। इन दोनों ही को डाल देना है इसमें और डालकर लगातार अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इसमें पानी की कमी आ जाएगी तो एक कप फिर से पानी डालिएगा और डालकर पतला घोल तैयार कर लीजिएगा। याद रखें इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। जब ये अच्छे से फिट गया है तो इसमें हमें बटर डालना है। तो मेल्ट किया हुआ मैंने दो टेबलस्पून लगभग बटर डाला है, आप ऑयल भी डाल सकते हैं। और फिर से मैं यहाँ पे लगभग वन थर्ड कप पानी डाल रही हूँ। अगर पानी यहाँ पे आपको कम लगे तभी डालिएगा, क्योंकि ये जो शीट का बैटर है ना वो पतला होना चाहिए, इससे आपके शीट्स प्रॉपर बनते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से ही पानी डालना है। आप अंदाज़ है तो उससे भी डाल लें, नहीं तो लगभग मैंने यहाँ पे दो से ढाई कप डाला है। और अब पानी डालकर अच्छे से मिलाकर मिक्स कर ले रही हूँ। बहुत अच्छा घोल तैयार हो गया है। और अब यहाँ पे मैं आपकी कंसिस्टेंसी चेक करा देती हूँ, इसको देख लें। तो ये देखिए किसी लेडल से या कप से आप मेजरिंग कप ले लें और इससे इसको अच्छे से मिला लें और पोरिंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए बैटर। तो बस इसी तरह का शीट का रेडी होगा। साइड पे कर लेते हैं इसे फ्रेंड्स। और अब हम ले लेते हैं एक पैन या तवा ले लीजिएगा, मैंने पैन लिया हुआ है। और इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर ले रही हूँ, जिससे थोड़ा सा ना ग्रीसी हो जाए और इसके ऊपर शीट्स चिपके नहीं, बहुत ईजिली बाहर आ जाए। अब मैंने तकरीबन हाफ़ कप का मेजरमेंट लेकर ये बैटर डाल दिया इसमें। आपने देखा मैंने कैसे फोल्ड घुमाते हुए इसको इसमें फैला दिया है। अच्छे से सिक गई है ये, ऊपर की लेयर पूरी ड्राई हो गई है। तो मैं इसकी साइड चेंज कर रही हूँ और देखें क्या बेहतरीन सी शीट्स हमारी बनकर तैयार हुई हैं। तो बहुत ही ज़्यादा आसान सी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है और रमज़ान भी नज़दीक आ रही है तो आप रमज़ान में भी इफ्तार पे ये रेसिपी बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी शीट्स बनकर तैयार हो गई हैं। इसी तरह से सारी शीट्स आपने प्रिपेयर कर लेना है। तो एक और मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इसको बनाते टाइम बस यही ख्याल रखना है फ्रेंड्स कि आपका जो बैटर बने वो पतला बने, बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर नहीं कीजिएगा। और जब पैन में डालें ना तो उसे ग्रीस कर कर डालें और फ़ौरन घुमा दें, रोटेट कर दें, जिससे पूरी शीट्स इवन सी स्प्रेड हो। जब सारी शीट्स हमारी बन गई है, देखें इस तरह की हमारी शीट्स बनकर तैयार होती हैं और मैंने एक साथ ही सारे शीट्स को अरेंज कर कर रख लिया है। तो बस आप पहले शीट्स प्रिपेयर कर लें, उसके बाद में ये नाश्ता आपका झटपट बन जाएगा। तो देखा आपने कितना आसान है ये शीट्स बनाना। तो एक बार ये शीट्स बनाकर ये बेहतरीन मज़े का नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जहाँ पे हमें एक बोर्ड ले लेना है और बोर्ड के ऊपर हमारी बनाई हुई शीट को ले लेनी है और साथ ही जो स्टफिंग है ना उसे ले लेना है और उसको थोड़ा सा फ्लैट कर कर शेप दे देना है और इस तरह से शेप किए हुए आलू की स्टफिंग को बीच में डाल देनी है और शीट के ऊपर रखकर दोनों साइड से ओवरलैप करते हुए इसे फोल्ड कर लेना है और ये बार शेप का बिल्कुल रेडी हो जाता है और इस तरह का दिखता है, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसको आपको चिपकाने की भी ज़रूरत नहीं है, ये बहुत अच्छे से अच्छे से पैक हो गया है और यहाँ पर से स्टफिंग बाहर भी नहीं निकलेगी। तो स्टफिंग में जो फ्लेवर है फ्रेंड्स वो कमाल के होते हैं और शीट बहुत अच्छी लगती है इसके साथ में।
तो एक बार ये बेहतरीन मज़े का नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा। किसी भी टाइम किसी भी वक्त आपको कुछ अच्छा खाने का दिल कर रहा है तो ये नाश्ता लाजमी ट्राई करें। देखिए यहाँ पे दोबारा भी मैंने एक और आपको अच्छे से बनाकर दिखा दिया जिससे आपको ईजिली प्रॉपरली समझ में आ जाए। तो ये देखिए सारे शीट्स मैंने यहाँ पे बनाकर रेडी कर लिए हैं और इससे हमारा रैप बनकर तैयार हो गया है। तो जब सारे क्रेप रोल हमारे तैयार हो गए हैं फ्रेंड्स तो हमें क्या करना है, स्लरी ले लेनी है और साथ ही तीन चार ब्रेड स्लाइसेस का क्रम्स ले लेना है। जो बनाई हुई स्लरी है ना उसमें हमारे क्रेप रोल को डिप, डिप करना है और साथ ही जो ब्रेड क्रम्स है उसके साथ में कोट कर देना है, जिससे ऊपर की लेयर बहुत ही खस्ता क्रिस्पी होती है और ये क्रेप रोल बहुत ही मज़े का बनता है। तो एक बार आप भी ये क्रेप्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ऐसे क्रेप्स आपने नहीं खाए होंगे जिसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर है और एक अलग सा बनकर तैयार होता है। आपको बहुत मज़ा आएगा खाकर, बहुत क्रिस्पी बनता भी है। तो देखिए मैंने सारे के सारे को कोट कर लिया है और आप चाहें तो इसे बनाकर मेक एंड फ्रीज़ भी कर सकते हैं। किसी जिपलॉक बैग या कंटेनर में डालकर भी आप इसे रख सकते हैं, बहुत अच्छी चल जाती है और कभी भी दिल चाहे फ्राई कर कर आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स तो अब मैं इसे शैलो फ्राई कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने बहुत थोड़ा सा तेल लिया हुआ है और ये तेल जब अच्छे से गर्म हो जाती है तो हमारे सारे क्रेप रोल को इसमें हमें डाल देनी है और डालकर स्टार्टिंग के तीन चार मिनट तक हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है, जिससे फ़ौरन ही कलर आ जाता है इसके ऊपर और बिल्कुल गोल्डन से क्रिस्पी हो जाते हैं ये, क्योंकि जो ब्रेड क्रम्स की कोटिंग हमने डाली है इसके ऊपर, इसकी वजह से ये बहुत ही करारा बनता है, ऊपर से क्रंची और अंदर से बहुत मज़े के साथ में चीज़ी फ्लेवर का साथ का आलू है जो कि बहुत अच्छा लगेगा इसमें। तो इस तरह की मैंने चिकन टिक्का क्रेप्स भी बनाना बताई है फ्रेंड्स, तो अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देखिएगा और आपको चैनल पे मिल जाएगा। बहुत ही मज़े की वो भी रेसिपी है और रमज़ान के हवाले से इफ्तार के टाइम बनाने के लिए परफेक्ट रेसिपीज़ मैंने दी है आपको, तो एक बार चेक कीजिएगा, बनाइएगा, सबके साथ में रेसिपी भी शेयर कीजिएगा। उम्मीद है आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी ये रेसिपीज़। इसी तरह की और भी धमाकेदार रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर डाली है फ्रेंड्स, तो अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देखें, चैनल विजिट कीजिएगा, वहाँ पर कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा। फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करारा सा नाश्ता है और ये देखिए कितना अच्छा चीज़ पुल आया है, बहुत ही ज़्यादा यमी है। अब ये देखें कितना क्रिस्पी है, इसकी आवाज़ सुनें। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.